नमस्ते दोस्तो हमता यूटी व्लोग्स चैनल में आप तब का स्वागत है दोस्तो आज हम बनाने जा रहे हैं केलवा चूटी मचली तो चलते हैं मचली के पास हम आ गया है यह देखिए मचली केलवा मचली तो चलते हैं मचली को पहले हम अच्छे से धो लेते हैं तो मचली को लेकर हम आ गये हैं और इसे यहां पर प्थर पर रख लिए हैं और इसे हाथ के सहारे से ऐसे अच्छे से हम मल देखते हैं ताकि मचली के छिलके अच्छे से निकल जाए तो मचली को हमने हाथ के सहारे से अच्छे से मल दिये हैं और इसे छूड़ गया है तो अब हम इसे धो लेते हैं पानी ऐसे डाल दिये हैं और इसे अच्छे से ऐसे धो लेते हैं तो एक बार हमने पानी से धो लिए हैं और इसे चार बार अच्छे से धो लेते हैं तो चौथा बार हम धूर हैं तो सारे मचली को हम ऐसे निकाल देते हैं ऐसे ताकि खाने में मचली तीता न लगें तो ऐसे सारे मचली को हम निकाल देते हैं तो पाच बार हमने मचली को धो लिए हैं तो अब ऐसे निकाल लेते हैं और ऐसे थाली में रख देते हैं तो मचली को हमने अच्छे से धो लिए हैं तो चलते हैं कीचन में बनाने मचली को तो मचली बनाने के लिए हमने क्या-क्या समीगरी समाल लिये है यह देखे लाल मिर्च और यह देखे काली सरसो यह लासुन और यह हल्दी तो लासुन मिर्चा सरसो को हम अच्छे से पीछ लेते हैं तो सिल्वट्टे पर हम मिर्चा लासुन सर्जों को पीछ लेते हैं तो सारे समान को हमने ले लिए स्वाद अनुसार नमक को भी डाल देते हैं और इसे ऐसे मिला लेते हैं अच्छे से गैस को जला लिए हैं रखते हैं कढ़ाई कढ़ाई मेरी गरम हो रही है तो कढ़ाई गरम हो गई है अब हम इसमें डालते हैं सर्जों का तेल तो तेल गरम हो गया है मचली को अब हम ठराई कर रहे हैं तो मचली को हम ऐसे पलड तो मचली को हमने अच्छे से ठराई कर लिए हैं अब इसे दूसरे ठाली में निकाल देते हैं पहला राउन मचली को हमने बना लिए हैं दूसरा राउन बनाने जा रहे हैं तो दोस्तो देखे मचली को हमने अच्छे से फराई कर लिए हैं यह देखिए कितना अच्छा पक गया है और फराई भी हो गया है तो दोस्तो आज का वीडियो अगर मेरा आप सबको पसंद आए तो हमारे चैनल को सस्क्राइब, लाइक, कमेंट, सीर जरू करना तो दोस्तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार